सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Sadhna gold को और पाएं वीडियो सबसे पहले। और हां, बेल आइकन दबाना ना भूलें।
अंतःकरण क्या है सुन लो। कर्ण किसको कहते हैं? हिंदी का तो आपको अर्थ होगा, हिंदी व्याकरण आप जानते होंगे, संस्कृत हिंदी व्याकरण। तो कर्ण किसको कहते हैं? कर्ता, जिससे कर्म करता है। कर्ता का मतलब करने वाला। कर्ता जिस यंत्र से कर्म करता है उस यंत्र को कर्ण कहते हैं। तो हमारे पास कर्म करने के लिए 14 कर्ण है और उस कर्ण को जो सहायता दे उसको उपकरण कहते हैं। कर्ण और उपकरण। तो जिसके द्वारा हम काम करते हैं उसको कर्ण कहते हैं और कर्ण को जो सहयोग करे उसको उपकरण कहते हैं। जैसे कील ठोकनी, तो कील ठोकने वाला व्यक्ति करता है और कर्ण क्या है? कर्ण है हाथ जिसके द्वारा कर्म किया जा रहा है। और इस हाथ को जो सहयोग करे उसका नाम है हथौड़ी, उसको कहेंगे हम उपकरण। कर्ण उपकरण। तो हथौड़ी हो गया उपकरण और हाथ हो गया कर्ण और व्यक्ति स्वयं हो गया कर्ता। और क्रिया क्या है? क्रिया हो गया ठोकना। हिंदी में आपने व्याकरण पढ़ी होगी। तो कर्ण का मतलब होता है जिसके द्वारा हम कर्म करें। तो हमारे पास 10 बाह्य कर्ण है और चार अंतःकरण है। अंदर के कर्ण को अंतःकरण, बाहर के कर्ण को बाह्य कर्ण। तो हमारे पास 10 बाह्य कर्ण है जिसमें 5 है कर्मेंद्रियां और 5 है ज्ञानेंद्रियां। आंख, नाक, कान, जीभ, हाथ, पांव, गुदा, उपस्थ, वाणी, स्पर्शेंद्रिय, चरम, ये है हमारे 14 है कर्ण। 10 बाहर है, 5 कर्मेंद्रियां, 5 ज्ञानेंद्रियां, ये बाह्य कर्ण है। और 4 अंदर है सिस्टम लगे जिनसे हम काम करते हैं, उसको बोलते हैं अंतःकरण, अंदर के कर्ण। तो अंतःकरण कितने हैं? मन, बुद्धि, चित्त और अहम। इन चारों का नाम है अंतःकरण। तो उसमें मन और चित्त, चित्त का मतलब हार्ड डिस्क, चित्त का अर्थ है यदि अंतःकरण को हम कंप्यूटर कहें तो चित्त क्या हो गया? Hard disk. और मन क्या हो गया? मन हो गया जो वो एरो बना होता है कंप्यूटर में जिसको घुमा के कहीं भी क्लिक कर देता है, वो मन है, कर्सर। मन जहां क्लिक करते हैं वहीं पर वही चीज ओपन हो जाती है। तो ये मन जो भी चिंतन करता है वही क्रिया ओपन हो जाती है। तो मन है, अंतःकरण है कंप्यूटर, और बुद्धि नहीं चित्त, क्योंकि आपने बुद्धि नहीं चित्त पूछा, ये चित्त है हार्ड डिस्क और ये मन है कर्सर।